हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए मैं दिखाने वाली हूँ आपको सबसे पहले ये जीनिया का फ्लावर जो कि मैं सीड से लगाई थी और फ्लावर से ही कलेक्ट किए थे। सूखे हुए फ्लावर को मैंने अच्छे से मिट्टी में छिड़क दिया था और उसी से ये प्लांट निकले हैं। तो फ्रेंड देखिए कितने अच्छे से पिंक कलर के फ्लावर खिले हैं। वो सभी तरह के सभी देखिए ब्रांच पर एक एक कलियाँ बन रही है यहाँ से जितने भी हैं सारे। और उसके बाद देखिए ये ग्लाडिया का फ्लावर खिला हुआ है और पता नहीं फ्रेंड लग तो रहा है सनफ्लावर के जैसा देखने में, ये ग्लाडिया ही है या क्या है। सनफ्लावर का प्लांट तो नहीं लग रहा है, ग्लाडिया कह के उन्होंने मुझे दिया है, लेकिन फ्लावर देखिए इस तरीके से खिले हुए हैं। तो बहुत दिनों के बाद फाइनली फ्लावर इसमें खिला हुआ है। और कुछ प्लांट देखिए यहाँ है, यहाँ है, अभी इसमें कुछ कलियाँ वगैरह नहीं बन रही है और इसमें भी वैसा कुछ है नहीं, बस ग्रोथ भी थोड़ी सी धीरे धीरे ग्रोथ चल रही थी और ग्रोथ कुछ खास नहीं है फ्रेंड। तो चलिए और भी दिखाती हूँ मैं यहाँ का सुबह सुबह का व्यू। बहुत सुंदर सा सुबह सुबह मॉर्निंग का देखिए कोचिया का प्लांट हरियाली बिखेर रहा है अपने सुंदर सुंदर पत्तियों से और बहुत ही अच्छे से चल रहा है यहाँ परसुलेन की फ्लावरिंग। तो आज का टॉपिक है मेरा mogra plant पर। mogra plant को मैं दोबारा फर्टिलाइज़र करने वाली हूँ। तो कौन सा फर्टिलाइज़र डालूँगी वो आप लोगों से शेयर करूँगी, क्योंकि वो हैवी फीडर प्लांट है। तो उसे जब तक आप फर्टिलाइज़र नहीं डालेंगे ना तो वो फ्लावरिंग एक बार पूरे अच्छे से ब्लूम किया है। मैं आपको शेयर भी करी थी mogra की ब्लूमिंग, और फिर से दोबारा उसमें अब कुछ भी नए नए बस ग्रोथ हो रही है, कुछ कलियां वगैरह नहीं बन रही है, तो उसे कौन सा फर्टिलाइज़र मैं देने वाली हूँ वो आप लोगों को दिखाऊंगी। तो सुबह सुबह का नज़ारा मैं आप लोगों को यहाँ का दिखा रही थी। सुंदर से फ्लावर खिल रहे हैं और कोचिया इतना सुंदर सा मतलब ब्लूम कर रहा है, हरी हरी पत्तियों के साथ, पतली पतली पत्तियां, इतनी सुंदर इसकी आकार है, बहुत ही नज़ारा यहाँ का अच्छा रहता है। और मॉर्निंग में यहाँ पे आप बैठ सकते हैं अच्छे से। और ललटाना की भी ब्लूमिंग देखिए बहुत ही अच्छे से हो रही है फ्रेंड। देखिए कितने प्यारे से ब्लूम हो रहे हैं। कोचिया के हरे हरे पत्तियों के आगे पीले पीले फ्लावर बहुत सुंदर से लग रहे हैं। तो चलिए दिखाती हूँ mogra plant के बारे में, आपको mogra plant को दिखाती हूँ। तो देखिए ये है मेरा mogra का प्लांट और इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है, सुंदर सा प्लांट है और बीस इंची के पॉट में मेरा ये लगा हुआ है। और देखिए इस तरीके से नए नए सूट्स निकल रहे हैं, नई नई पत्तियां निकल रही है सभी जगह। और जहाँ पर मैंने यहाँ पर देखिए इसको यहाँ से यहाँ पे पिंच किया था तो नए सूट्स यहाँ से दो दो यहाँ से निकल के अलग अलग निकले हुए। देखिए यहाँ भी, यहाँ से भी मैंने पिंच कर दिया था तो यहाँ से दो दो निकले हुए हैं। तो इसी तरीके से आप इसको पिंच कर सकते हैं और अच्छे से यहाँ जो ऊपर वाले टिप है ना, यहाँ देखिए इस तरीके से मैं ऊपर वाले टिप को ऐसे ही हटा देती हूँ। तो यहाँ से ब्रांच इसकी निकलती है बहुत सारी और बहुत ही अच्छे से ये प्लांट चलते हैं। तो मिट्टी मेरी वेल ड्रेन है और दोबारा फर्टिलाइज़र इसे करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अगर आप इसे फर्टिलाइज़र नहीं डालते हैं तो फिर ये अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगा। देखिए अभी बीच में मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र डाला था, एलोवेरा जो डाल के बताई थी मैं इसमें भी डाल दी थी। एलोवेरा था, उसमें हल्दी था और नीम के खल, नीम का खल्ली, वर्मी कंपोस्ट सबका लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं बना करके इसमें डाली थी। बहुत सुंदर से ग्रोथ चल रहा था इसका। और यहाँ देखिए ये एक कलियाँ यहाँ बन रही है, लेकिन इसमें ज़्यादा फूल लेने के लिए इसे फर्टिलाइज़र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए सबसे पहले जितने भी यहाँ पर मिट्टी है, पहले मिट्टी की हल्की हल्की मैं गुड़ाई इसलिए करूँगी क्योंकि ज़रूरी है थोड़ा सा गुड़ाई करना। देखिए फ्रेंड, और मिट्टी मेरी वेल्डन ही है और बीस इंची के पॉट में लगे हुए हैं। झाड़ी नुमा प्लांट हो चुका है, ये थोड़े अटक रहे हैं हाथ। झाड़ी नुमा प्लांट है, बहुत अच्छा बुसी बनाने के लिए आप इसको कर सकते हैं। और यहाँ से देखिए आपको दिखा रही हूँ, ये वाला देखिए, ये वाला, ये देखिए ये रूट्स है यहाँ पे, तो एक है दो है, देखिए फ्रेंड दिख रहा है ना आपको, एक यहाँ भी है और एक नीचे यहाँ भी है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे देखिए यहाँ से डिवाइड होकर के कटिंग से भी बहुत अच्छे से प्रोपोगेट कर सकते हैं आप। जैसे कि नोड एरिया वाले ब्रांच को आप ले लेते हैं ना, तो अच्छे से ये ग्रोथ चलेंगे। तो हरी पत्तियों वाले और कुछ हरी और कुछ ब्राउन पत्तियों वाले के, जैसे कि देखिए ये नीचे ब्राउन हो गई है, ऊपर हरी है, तो इसको आप लेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से कटिंग लग जाएगा। और ये नोड एरिया जो यहाँ पे ज्वाइंट वाला होता है ना, जिससे ज्वाइंट दिखता है, देखिए है ना, ज्वाइंट दिख रहा है, इसको आप इस तरीके से आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं अच्छे से रेत में, और ये प्लांट बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा आपका लग करके। तो बहुत सुंदर सा प्लांट है और इसके नीचे नीचे बहुत सारे प्लांट निकलते भी हैं, आप उसको भी डिवाइड करके लगा सकते हैं, लेकिन इससे अच्छा कटिंग आपकी बहुत अच्छे से लग जाएगी फ्रेंड। तो देखिए इस तरीके से मैंने लिया और फिर मैं इसको क्या करती हूँ, थोड़े थोड़े से पिंच कर देती हूँ, मतलब इसके थोड़ा थोड़ा सा पिंच करने से क्या होता है ना कि ब्रांच ज़्यादा अच्छी निकलती है, तो फ्लावर भी भर भर के देंगे। तो चलिए फर्टिलाइज़र पे बात कर लेती हूँ। तो फर्टिलाइज़र मैंने इसमें लिया है, देखिए ये है वर्मी कंपोस्ट, जो कि हमेशा मैं यूज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा ये देखिए फाइन बना हुआ है, लीफ कंपोस्ट भी इसमें मिला हुआ रहता है, तो बहुत ही अच्छे से आ, इसका रिज़ल्ट है, बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। और उसके बाद लिया है मैंने एक मुट्ठी नीम खल्ली और हाँ एक चम्मच लिया है एप्सम सॉल्ट और एक से डेढ़ चम्मच मैंने पोटास लिया है क्योंकि पॉट मेरा बड़ा है, और आधा चम्मच के करीब उससे भी कम मैंने डीएपी लिया है। तो बहुत ही अच्छा है ये फर्टिलाइज़र अभी आप दे दे सकते हैं। अच्छी फ्लावरिंग के लिए आपको पोटास का ज़रूरत है, अच्छी ग्रोथ के लिए आपको डीएपी का ज़रूरत है। पत्तियाँ हरी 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 पत्तियाँ अगर कर्ल हो जा रही है थोड़ी सी तो उसके लिए आपको एप्सम सॉल्ट का ज़रूरत है। और वर्मी कंपोस्ट सभी तरह का न्यूट्रिशन हमारे प्लांट को देता है और नीम खल्ली जितने भी तरह के फंगस होते हैं ना वो सारे क्लियर कर देता है, अच्छे से फंगस नहीं लगने देता है। और ये फिर डिकम्पोस्ट होकर के हमारे प्लांट में खाद के रूप में बदल करके ये हमारे प्लांट को बहुत ही अच्छे से न्यूट्रिशन पहुँचाता है। तो सभी को मैं मिला लेती हूँ। और ये fertilizer अभी आप डालते हैं ना अपने प्लांट में तो सुंदर सा वर्क करेगा आपके आ, प्लांट में और फिर से कलियाँ बना देगा। पोटास अच्छी फ्लावरिंग के लिए mogra plant को पोटास रिच फर्टिलाइज़र चाहिए। पोटास वाला प्लांट जिसे आप ऑर्गेनिक भी यूज़ कर सकते हैं, बनाना पील फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। मैं बीच बीच में थोड़ा सा बनाना पील फर्टिलाइज़र भी डाल देती हूँ, क्योंकि अच्छी फ्लावरिंग वाले प्लांट को पोटास की ज़रूरत तो बहुत ज़्यादा होती है। तो चलिए इसको मैंने मिला लिया है अच्छे से। मिलाने के बाद अपने प्लांट को देने वाली हूँ। तो देखिए इस तरीके से ये सारे जितने भी क्वांटिटी थे, मैंने दो सौ ग्राम के करीब वर्मी कंपोस्ट लिया था, ज़्यादा नहीं लिया था। और इसी तरीके से देखिए इसमें सारे मैं डाल लेती हूँ। और फिर इसको मैं, क्योंकि देखिए इतना क्वांटिटी देना ज़रूरी है, पॉट बड़ा है, पॉट के अनुसार आप लें। अगर आपकी पॉट छोटी है तो आप थोड़ा सा क्वांटिटी कम कर सकते हैं। दो मुट्ठी अगर आठ इंची का पॉट में लगाए हैं, दस इंची का पॉट में लगाए हैं तो तीन मुट्ठी, चार मुट्ठी के करीब वर्मी कंपोस्ट ले लें। और उसके बाद फिर आप एप्सम सॉल्ट जो मैंने बताया था वो सही है, क्योंकि प्लांट देखिए हैवी फीडर है, हैवी फीडर को तो ज़्यादा क्वांटिटी मतलब थोड़ा सा देना चाहिए। मैंने मैंने वैसे ज़्यादा क्वांटिटी लिया नहीं है, ठीक ही लिया है। तो इसी तरीके से आप इसको दे सकते हैं और मैं इस तरीके से आपको मिट्टी में मिला दूँगी, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट लाइट वेट होने के कारण पानी वानी दूँगी ना तो ये पानी के बदल वजह से ऊपर गिर जाएँगे और हवा हवा कभी आंधी तूफान आ जाती है तो उसके वजह से ये जो है ना पूरे उड़ने लगेंगे। तो इसके वजह से देखिए कितने अच्छे से ये मिट्टी में मिल जाती है और अच्छे से आप मिला करके इसको दे सकते हैं फ्रेंड। देखिए ऊपर के जो फाइबर रूट्स होते हैं ना ये सारे कट जाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, कटेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। हल्की हल्की मैं और थोड़ी सी गुड़ाई कर लेती हूँ क्योंकि मिट्टी अंदर की थोड़ी हार्ड हो गई है, तो ये बहुत ज़रूरी है, तभी तो ये हमारे प्लांट को न्यूट्रिशन देगा। रूट्स हमेशा देखिएगा ये साइड, ये यहाँ मेन यहाँ पर का छोड़ के जगह, यहाँ पर का जगह छोड़ करके ये साइड में होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड। रूट फिर से फिर से ये डेवलप हो जाएगा और अच्छे से इसे न्यूट्रिशन देना होता है। तो इस तरीके से आप दोबारा फर्टिलाइज़र आप ये वाला यूज़ करें, बहुत ही अच्छा वर्क करेगा आपके प्लांट में। और फिर देखिएगा मैं आपको इसकी अपडेट दिखाने वाली हूँ कैसे फ्लावरिंग ये करता है। तो कैसा लगा मेरा mogra plant पर ये वीडियो, ज़रूर अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा मेरे चैनल को, मेरे चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा, तभी तो आपको नोटिफिकेशन इसकी मिलेगी और मैं क्या क्या वीडियो डालती हूँ तभी आपको दिख पाएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा। देखिए कुछ कुछ पत्तियाँ मेरी न्यू न्यू पत्तियाँ जो है ना करले हो जा रही है, तो इसकी वजह से मैंने एप्सम सॉल्ट का हेल्प लिया है, वो बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा और ये सारे प्रॉब्लम इसकी हेल्प करेगा। कुछ कुछ पत्तियाँ देखिए थोड़ी सी जल रही थी तो ये भी ठीक करेगा। तो एप्सम सॉल्ट की वजह से आप इसका एप्सम सॉल्ट स्प्रे कर सकते हैं और बीच बीच में आप इसको सीवीड का लिक्विड वाला अगर है तो उसका भी स्प्रे कर सकते हैं। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स भी आप इसको दे सकते हैं। अगर आपके पास ग्रेनुअल था तो ग्रेनुअल भी आप मिला सकते थे, लेकिन मेरे पास सीवीड ग्रेनुअल नहीं है, लिक्विड है तो मैं इसको स्प्रे कर दूँगी, लेकिन अभी नहीं, दो तीन दिन के बाद करूँगी। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you friend.